हेलो फ्रेंड्स सुनिता मोंस किचन में आपका स्वागत है आज हम काजू से काजू रोल बनाएंगे मैंने ये रेसिपी फर्स टाइम ट्राई किया और यह बहुत ही अच्छा बना तो चलिए इसे देखते हैं कैसे बनाते हैं जिस तरह का हम मिक्सर काजू कतली या फिर काजू की दूसरी मिठाई बनाने के लिए तयार करते हैं सेम उसी तरह का हम मिक्सर तयार करेंगे इसके लिए सबसे पहले हम एक पैन गरम करेंगे पैन में हम करीब एक कप पानी, हाफ टी, स्पून घी और स्वात के अनुसार चीनी डाल कर इसे हम अच्छे से मिला लेंगे हीट को हम मीडियम कर देंगे और इसे हम उबाल आने के लिए छोड़ देंगे चासनी में उबाल आ गया है, अब हम इसे इसी तरह से एक तार होने तक पकाएंगे चासनी में एक तार बनना सुरू हो गया है, अब हम इसमें पीसा हुआ काजू पॉडर डाल कर इसे हम अच्छे से मिला लेंगे इसी तरह से लगतार चलाते हुए हम इसे गाड़ा होने तक पका लेंगे मिक्सचर जो है हमें एकदम चिकना चाहेंगे इसमें एक भी लम्स नहीं होना चाहेंगे तो हम इस बात का ध्यान रखेंगे ये देखें मिक्सर जो है वो थोड़ा गाड़ा होना सुरू हो गया है और पैन भी छोड़ने लगा है अब हम हीट को आफ कर देंगे काजू का जो मिक्चर है वो ठंडा होने के बाद जल्दी से ड्राइ होने लगता है तो हम यह प्रक्रिया जो है वो थोड़ा जल्दी जल्दी करेंगे काजू के मिक्चर को हम दो भाग में बाट लेंगे एक बोट पर मैंने प्लास्टिक रैप को अच्छे से बिचा दिया है और इसके उपर काजू का पेश्ट को मैंने रखा है प्लास्टिक रैप की जगा आप प्लेट में घी लगा कर इसके उपर भी काजू पेश्ट को रख सकते हैं अब हम इसमें बारीक कटा हुआ पिस्ता को डाल कर इसे हम अच्छे से मिला लेंगे काजू रोल को और भी ज़्यादा सुन्दर दिखने के लिए मैंने यहाँ पर थोड़ा सा यलो फूट कलर लिया है या पूरी तरह से ओप्सनल है बारीक पिस्ता की जगा आप अपने पसंद का ड्राइफ रूट्स भी बारीक कट करके डाल सकते हैं अब हम इसे अच्छे से मिला लेंगे अगर काजू का जो मिक्सर है वो हाथ में चिपकता है तो हम हाथ में थोड़ा सा घी या बटर लगा लेंगे जिससे हमें मिलाने में असानी होगी ये देखिए फूट कलर और पिस्ता जो है अच्छे से मिल गया है अब हम इसका एक रोल तयार करेंगे काजू का जो मिक्सर है अभी भी हलका सा गर्म है तो इसे हम जल्दी जल्दी करेंगे जैसे जैसे यह ठंडा होगा थोड़ा हाड होना सुरू हो जाएगा काजू का जो मिक्सर है इसे मैंने स्क्वाइर जैसा कर लिया है ये देखिए इस तरह से आप चाहे तो इसे राउंड सेप में भी तयार कर सकते हैं यह देखे काजू का स्क्वार रोल तैयार हो गया है अब हम जल्दी से दूसरे पार्ट को भी लेंगे अब हम काजू मिक्सर के दूसरे भाग को लेकर इसे हम प्लास्टिक रैप पर रखेंगे और बेलने की मदद से इसे हम बेल लेंगे इसके उपर हम यलो रोल को रखकर एक बार हम चेक कर लेंगे और हम इसी के अनुसारी पतला या मोटा बेल लेंगे अब हम यलो मिक्सर को वाइट मिक्सर के उपर रखकर इसे हम अच्छे से कवर कर लेंगे इस तरह से चारो तरफ से हलका सा दबाते हुए इसे हम अच्छे से कवर कर लेंगे रोल तयार हो गया है अब हम एक बोल में कोकुनट पॉडर लेंगे और रोल को अच्छे से कोट कर लेंगे इस तरह से काजू रोल जो है वो थोड़ा सा ड्राइ हो गया है तो इसके उपर कोकोनट पॉडर जो है वो अच्छे से कोट नहीं हो रहा है तो मैंने इसके उपर हलका सा पानी लगा कर फिर इसके बाद मैंने इसे रोल किया है जिससे की coconut जो powder है वो अच्छे से coat हो गया है अब हम काजू रोल को plastic wrap में wrap करके इसे हम fridge में set होने के लिए रख देंगे काजू रोल जो है अच्छे से set हो गया है अब हम चाकू की मदद से इससे हम अपने पसंद के अनुसार पतला या मोटा pieces निकाल लेंगे काजू रोल को set होने में ज़्यादा time नहीं लगता है 15-20 मिनट में या तयार हो जाता है काजू रोल बनाते समय हमें थोड़ा ज़्यादा ध्यान देना पड़ता है क्योंकि काजू का जो mixer है वो बहुत जल्दी dry होने लगता है mixer जब pen छोड़ने लगे तब हम heat को off कर देंगे और इसे हम लगतार चलाते रहेंगे हलका सगर्म रहने पर ही हम हसानी से या मिठाई बना सकते हैं dry हो जाने पर इसे बनाने में दिक्कत हो सकती है और अच्छे से सेट नहीं हो पाती है तो इस बात का हम ध्यान रखेंगे ये देखे हमारा काजू रोल तयार है इसे हम फ्रीज में रखकर वन वीक तक अराम से खा सकते हैं आप भी ये मिठाई एक बार जरूर बना के try कीजिए और आपको या रेसिपी कैसी लगी मुझे कॉमेंट में लिखिए और भी नई रेसिपी के लिए नीचे दिये हुए बटन को सब्सक्राइब कीजिए और हमारे चैनल को सेर कीजिए मिलते हैं फिर एक नई रेसिपी के साथ थैंक यू झाल